Hello everyone, welcome to my channel. आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि जिसमें आपकी जो नसें हैं उसमें आपको दर्द होता है। लेकिन सबसे पहले जानेंगे कि नसों में दर्द क्यों होता है और कैसी आपको फीलिंग आती है। जब भी आपको नसों में दर्द होता है तो वहाँ से आपकी फीलिंग्स चली जाती है, वहाँ पे एक नंबनेस आ जाता है, यानी कि खालीपन सा हो जाता है। कभी-कभार सुई चुभने जैसा एहसास होना और टिंगलिंग जैसा भी फील रहता है। तो आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख रहे हैं कि ये जो नसें हैं उस नसों में इस तरीके से आपको पेन होने लगता है और आपका जो थंब है वो इस तरीके से प्रेस हो जाएगा और आपको वहाँ पे पेन हो सकता है। तो फाइव बेस्ट मेडिसिन कौन सी है नर्व पेन के बारे में, उस पे आज का हमारा वीडियो लेक्चर रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर कि five best medicine for nerve pain, कि नसों में जब भी दर्द होता है कि उसकी दवा कौन सी है और किस वजह से ये पेन होता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो हथेली है वहाँ पे आप देखिए ये मसल्स हैं और ये जो येलो येलो कलर्स की है वो हमारी नर्व्स है, यानी कि नसें हैं। तो हमारी जो नसें हैं वो मसल्स के बीच से इस तरीके से निकल रही है, तो वहाँ पे आपको दबाव आने से आपको पेन हो सकता है। तो आपकी जो नस है वो इस तरीके से दब सकती है, तो दबने के कारण आपको पेन हो सकता है। दूसरा हम सीखेंगे कि ये किस वजह से होता है। तो सबसे पहला कारण है कि इंजरी, यानी कि जब भी आपको चोट लगती है, कि स्पाइन में चोट लगी है, हाथों पैरों में, या फिर ब्रेन में किसी तरह से भी आपको चोट लगी है, तो उसके कारण आपको इंजरी हो सकती है। और आपकी जो नसें हैं, तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमारा एक नसों का नेटवर्क है पूरा। तो ये जो नेटवर्क है उस नेटवर्क में छोटी-छोटी ये नसें निकल रही हैं। अगर यहाँ पे एक ब्लॉकेज आ गया तो आपको नर्व पेन हो सकता है। तो हमारी बॉडी में प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो रहा है तो उसकी वजह से भी आपको नर्व पेन होगा। अगर आप ज़्यादातर हैवी ड्रिंकिंग कर रहे हैं, विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी है, साइनोकोबालामिन नहीं है, और थायमिन जिसे हम विटामिन बी वन कहते हैं, उसकी डिफिशियंसी के कारण भी आपको नसों में दर्द हो सकता है। अब हम जानेंगे कि घर पे इसे ठीक कैसे करना है। तो घर पे ठीक करने के लिए आपको विटामिन बी युक्त डाइट लेनी है, यानी कि जो भी विटामिन बी के रिलेटेड फूड है, सप्लीमेंट्स है, वो आपको डेली रूटीन में कंज्यूम करने हैं।
जहाँ पे भी पेन होता है वहाँ पे हॉट कंप्रेशन और कोल्ड कंप्रेशन थेरापी लेनी है, यानी कि गर्म पानी का या फिर ठंडे पानी का, बर्फ़ का आप सेक कर सकते हैं। घर पे आप टर्मरिक लीजिए, टर्मरिक में भी अच्छी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, तो जहाँ पे आपको पेन होता है वो उसे ठीक करती है। एप्पल साइडर विनेगर, इसमें भी अच्छे सप्लीमेंट्स होते हैं और अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती है, ये भी आप घर पे ले सकते हैं। या फिर जहाँ पे भी आपको पेन हो रहा है उसमें आप क्या करेंगे कि आपको वार्म वाटर ले लेना है, यानी कि गर्म पानी, और इसमें हम डालेंगे एप्सम सॉल्ट। तो एप्सम सॉल्ट के साथ आपको गर्म पानी में सोक करके अपना हाथ है और पैरों का सेक करना है, उससे भी आपको नसों में जो दर्द होता है वो ठीक हो सकता है। चलो ये तो भाई हो गई होम रेमेडीज़। अब बात करते हैं मेडिसिन के बारे में कि फाइव बेस्ट मेडिसिन कौन कौन सी है। ये जो हमारा मेन टॉपिक है, अब उस पे आते हैं हम। तो सबसे पहले यहाँ पे है, आप देख सकते हैं Neurobion plus. तो Neurobion plus के आप यहाँ पे देखिए, ये इसका कंटेंट है mecobalamin, pyridoxine hydrochloride and nicotinamide. तो तीन ड्रग की कॉम्बिनेशन है, ये एक सप्लीमेंट है। तो स्पेशली जिसे डायबिटिक नर्व डिजीज़ है, यानी कि डायबिटिक के पेशेंट को अगर नर्व पेन हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। तो जब भी आपको पेन होता है तो ये मेडिसिन का काम ये है कि ये मेडिसिन लेने से आपकी जो पेन होता है वो आपकी नसों को डैमेज होने से प्रोटेक्ट करेगा और उसे इन फ्यूचर आपकी जो नसें हैं वो डैमेज होने से बचाएगा। तो इसका जो डोज है वो सिंगल टैबलेट पर डे का रहता है, दिन में आपको एक ही टैबलेट लेनी है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे इस वीडियो में देख सकते हैं, इस तरीके से पूरी कलर प्रिंटेड बुक आएगी। अगर आपको भी हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना है और हमारे साथ आपको सीखना है कि कौन सी डिजीज़ में कौन सी मेडिसिन आती है, क्या डायग्नोसिस है और कितना डोज कौन से पेशेंट को प्रेफर करना है, तो उसके लिए आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करके अपनी बुक मंगवा सकते हैं। दूसरी जो मेडिसिन है वो ये है कि Pregabaline. तो Pregabaline का जो डोज है वो 75 से 150 mg दिन में दो बार। अगर किसी पेशेंट को 50 mg डोज यानी कि लो डोज स्टार्ट करते हैं 50 टू 100 से, तो उसे दिन में तीन बार प्रिस्क्राइब करना है। अब Pregabaline का काम ये है कि Pregabaline हमारे ब्रेन में कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं, वो केमिकल्स क्या करते हैं, नसों को सिग्नल प्रोवाइड करते हैं। और Pregabaline क्या करेगा, वो सिग्नल को कंट्रोल करता है, जिससे कि आपकी नसों में जो पेन होता है वो उस पेन का लेवल को रिड्यूस कर देता है।
तीसरी जो मेडिसिन है वो ये है एमिट्रिप्टिलिन हाइड्रोक्लोराइड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉकहार्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है ट्रिप्टोमर नाम से और टेन एम जी में अवेलेबल रहता है। तो एमिट्रिप्टिलिन का नर्व पेन में यानी कि न्यूरोपैथिक जो पेन है उसमें सबसे लो डोज स्टार्ट होता है। तो लो डोज से हम एमिट्रिप्टिलिन स्टार्ट कर सकते हैं। तो लो डोज के कारण आपका जो नर्व पेन है वो ठीक हो सकता है। तो आप पेशेंट को टेन एम जी एमिट्रिप्टिलिन दिन में एक बार या फिर दो बार प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। वीडियो के बीच में मैं आपको अगेन बताना चाहती हूँ, मेरी एक चैनल है जिसका नाम है सेहत टॉक। तो मेरे साथ आपको ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है और मेरे साथ जुड़े रहना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसमें हम सीखते हैं घरगुती उपचार, किसी भी डिजीज़ का डायरेक्ट इलाज और आपको कम्प्लीटली फ्री कोर्स रहेगा। तो जल्द ही से मेरे चैनल सेहत टॉक को सब्सक्राइब करें और सीखें कि डायरेक्ट आपको किसी भी डिजीज़ का इलाज कैसे करना है। फोर्थ नंबर पे आते हैं, चौथी जो मेडिसिन है वो ये है कि Gabapentin. तो Gabapentin की बात करें तो Gabapentin एक ऐसे क्लास की मेडिसिन है जिसका नाम है एंटी एपिलेप्टिक, यानी कि जिसे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, एपिलेप्सी है या फिर सीएनएस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम उसके रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को भी नसों में पेन होता रहता है, न्यूरोपैथिकल पेन होता है, नसों में दर्द होता है। तो Gabapentin का डोज ये है कि वो स्टार्टिंग इसका जो डोज है वो 300 सौ एम जी दिन में एक बार पेशेंट को प्रिस्क्राइब करना है। अगर 300 सौ एम जी से ठीक नहीं होता है तो पेशेंट को 300 से लेके 600 एम जी दिन में तीन बार भी हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखिए Gabapentin का लो डोज 100 है, तो 100 डोज से अगर अगर हम स्टार्ट करते हैं सबसे लो डोज से तो 100 मल्टीप्लाई थ्री यानी कि तीन टाइम अगर हम देते हैं तो 300 सौ एम जी डोज पेशेंट को दिन में तीन टाइम रहेगा। नाउ फिफ्थ नंबर पे आते हैं डॉक्टर रेकवेग की आर थर्टी सिक्स ड्रॉप्स। तो यहाँ पे आप देखिए आर थर्टी सिक्स जो ड्रॉप है वो सारे नसों के डिजीज़ में यूज़ होता है। जिसको भी नसें और नर्व रिलेटेड डिजीज़ है उसके लिए ये आर थर्टी सिक्स ड्रॉप्स है। तो ये जो ड्रॉप्स है वो आपको बॉडी में क्रैम्प्स आ रहे हैं, पेन हो रहा है, नसों में इरिटेशन होना यानी कि कभी कभार आपको खुजली आती है वहाँ पे, इरिटेशन होता है, सुई चुभने जैसा एहसास होना, तो वो आपको उससे ठीक करवाता है। तो ऑल्सो आपको मसल पेन जो होता है उसे भी ठीक करने में हेल्प करेगा। तो इसका जो मेनली डोज रहता है वो ये है कि 10 से 15 ड्रॉप्स आपको ले लेने हैं।
ग्लास में। तो एक ग्लास में आप हाफ कप बराबर पानी भरेंगे और दिन में तीन से चार बार आपको ये जो दवा वाला पानी है वो कंज्यूम कर लेना है। इससे आपको धीरे धीरे नसों में दर्द में सुधार आ सकता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.